हेलो दोस्तों, मेरा नाम inderjeet baghel और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक आयुर्वेदिक औषधि के बारे में और उसका नाम है असवगंधा। तो असवगंधा आपको बता दूँ कि जो असली असवगंधा होती है उसके पत्तों को जब हम हाथ से रगड़ते हैं तो उस घोड़े के पेशाब की जैसी बदबू आती है। तो आप इस प्रोसेस से जान सकते हैं कि ये असली असवगंधा है या नकली है। तो जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि आयुर्वेद में असवगंधा का जो उपयोग है बहुत ही ज़्यादा बताया गया है, बहुत ही जगह बताया गया है, ये बहुत ही फ़ायदेमंद भी औषधि है। तो दोस्तों आज मैं आपको लगभग लगभग पाँच उपयोग इसके बताने जा रहा हूँ, अलग-अलग बीमारियों में कैसे कैसे इसको उपयोग कर सकते हैं। तो आपको पता है हर किसी औषधि के, हर किसी चीज़ के फ़ायदे भी होते हैं, नुकसान भी होते हैं। तो कृपया डॉक्टरी सलाह से लें या फिर किसी आयुर्वेदिक आचार्य के सलाह से लें। तो दोस्तों आपको बता दूं, सबसे पहला इसका उपयोग बालों के लिए, जैसे कि आजकल बाल झड़ते हैं या फिर बाल सफ़ेद बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो आप उसमें भी असवगंधा का यूज़ कर सकते हैं। तो आपको चार ग्राम असवगंधा का चूर्ण बना लेना है और उसको रोज़ आपको सुबह और शाम गुनगुने गर्म पानी के साथ लेना है। ये आप खाली पेट ले सकते हैं सुबह, और शाम को भी भोजन से पहले ले सकते हैं। तो आपको बहुत ही जल्दी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो आते हैं दूसरे नंबर की बीमारी पे, यह है आँखों के लिए। जैसे आँखों का सूखापन या फिर आँखों में आपको ठीक से, आँखों से आपको ठीक से दिख नहीं पाता है, आँखों में थोड़ा पेन होता है, दर्द होता है, तो आप असवगंधा का यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए आयुर्वेद के हिसाब से बताया गया है कि दो ग्राम असवगंधा लें, दो ग्राम आंवला लें और एक ग्राम मुलेठी लें। इन तरह इन तीनों के चूर्ण को मिला लें बराबर, जो आपको मात्रा बताई है मैंने, और सुबह शाम पानी के साथ लें। आप ताज़ा पानी के साथ भी ले सकते हैं मटके के, या फिर आप गुनगुने गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं। तो इससे आपको लगभग पंद्रह दिन के बाद बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप खुद भी फील कर सकते हैं कि बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो तीसरी बीमारी आती है शारीरिक कमजोरी। आजकल खाना पीना अच्छा नहीं हो पा रहा है लोगों बागों का, और मतलब देसी ना खा के चाउमीन बर्गर ऐसी चीज़ें खाते हैं, तो उनको शरीर बहुत ही कमज़ोर हो जाता है और एनर्जी की बहुत ही वीकनेस ही उनको फील होता है, एनर्जी सी नहीं रहती है बॉडी में। तो उनके लिए बता दूं, छः ग्राम असवगंधा और उसमें बराबर ही मिश्री मिला लें और शहद मिला लें, या फिर शहद मिला लें या फिर मिश्री मिला लें। तो और इसमें दस ग्राम घी मिला लें, गाय का घी।
इसके दो दो ग्राम की खुराक बना लें और सर्दियों में लें, गर्मियों में ना लें, क्योंकि ये तीनों मिक्सचर थोड़ा आपको गर्म तासीर है तो गर्म फील करा सकता है, तो आप इसे सर्दियों में लें। तीन से चार महीने लेंगे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, आपको अपने आप में ही लगेगा हाँ एनर्जी है। तो अपना चौथा है कब्ज। कब्ज में कब्ज की बीमारी भी बहुत ज़्यादा हो रही है लोग बागों को, क्योंकि सारी जब बॉडी कमज़ोर है तो लीवर, किडनी सारे फंक्शंस वो ठीक तरह से वर्क नहीं कर पाते हैं ऑर्गन। तो कब्ज के लिए क्या करें, दो ग्राम गुनगुने पानी के साथ सुबह और शाम लें तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। ये खाने खाने के बाद लेना है आपको। अपना पांचवा आता है टीबी। टीबी बहुत ही ख़तरनाक बीमारी थी एक टाइम पे और इसका कोई इलाज नहीं था। आज की डेट में इलाज भी है। तो आयुर्वेद के हिसाब से जो मैं इलाज है वो आपको बता देता हूँ। तो दो ग्राम असवगंधा और पानी में बीस एम एल पानी बना लें, इसका मतलब इतना उबाल लें, बीस एम एल पानी का काढ़ा बना लें, या फिर।